चलिए बाबा आज शुरू करते हैं chapter of refunds under custom. Sir कैसा चैप्टर है बाबा? सी ग्रेडेड चैप्टर है, मेरे को नहीं लगता बहुत जरूरी है, लेकिन फिर भी करके जाइएगा। कभी-कभी सी ग्रेडेड चैप्टर से भी दो चार मार्क के क्वेश्चन पूछ लेते हैं, राइट एवरीवन। चलिए शुरू करते हैं रिफंड्स अंडर customs. सेम जैसे gst में होता है, आपका फंड गवर्नमेंट के पास पड़ा हुआ है, आप बोल रहे हो मेरे को रिटर्न दे दो, उसको बोलते हैं रिफंड। आपका फंड गवर्नमेंट के पास पड़ा हुआ है, आपने बोला सर मुझे वापस दे दीजिए, उसको बोलते हैं रिफंड। चलिए शुरू करते हैं। सर आप बोलोगे सर ड्यूटी ड्रॉबैक और रिफंड्स में क्या डिफरेंस है, पढ़ना शुरू करते हैं, आपको समझ में आएगा। For an example duty drawback में होता है सर आप ये रिमोट लेके आए इंडिया के बाहर से और आपने इसको एक्सपोर्ट कर दिया, जिस रिमोट को लाया था उसी रिमोट को लाने के बाद एक्सपोर्ट कर दिया तो ड्यूटी ड्रॉबैक मिलता है। जितना ड्यूटीज इस रिमोट पे लगा हुआ था उसका आपको रिटर्न कर दिया जाता है ड्यूटीज, उसको बोलते हैं ड्यूटी ड्रॉबैक। रिफंड क्या होता है? फॉर एन एग्जाम्पल कोई आइटम आप इंडिया के बाहर से लाए, उस पर ड्यूटी नहीं था और आपने थोड़ा ड्यूटी दे दिया या आपने ड्यूटी ज्यादा दे दिया, तो उसके लिए बोला जाता है कि जो आपने ड्यूटी गलत, गल, गलत ड्यूटी दे दिया है उसको आप गवर्नमेंट से वापस मांग लीजिए, उसको बोलते हैं रिफंड। ठीक है सर, चलिए शुरू करते हैं, आ जाइए इधर। Section number 27 claim of refund की बात करता है। सर ये क्या बोलता है, समझ लीजिए आपने गुड्स इंपोर्ट किए, इंपोर्ट करते हो तो आपको कस्टम ड्यूटी कैलकुलेट करना पड़ता है। Custom duty is equal to value into rate of duty into rate of exchange. जब आपने कैलकुलेट किया तो sometime custom duty is paid in excess of what is actually leviable. क्या होता है, क्लासिफिकेशन आपने गलत कर दिया, इसको रिमोट की जगह मोबाइल में क्लासिफाई करते हुए ड्यूटी दे दिया गया, कुछ भी गलत क्लासिफिकेशन हो गया, गलत क्लासिफिकेशन गलत रेट ऑफ ड्यूटी लगा के ज्यादा ड्यूटी दे दिया, due to error, might be आपको इंफॉर्मेशन नहीं था, lack of information, wrong classification करते हुए आपने गलत ड्यूटी दे दिया। तो ये क्या बोल रहे हैं, अगर आपने गलत ड्यूटी दे दिया है, जो एक्स्ट्रा ड्यूटी दे दिया है उसका आप रिफंड मांग लीजिए। For an example right side में आ जाइए, आपने सेल्फ असेसमेंट किया, value multiplied by rate of duty, आपने बोला एक लाख रुपए का गुड्स इंपोर्ट किया है, तीस तीस परसेंट का ड्यूटी बनता है, थर्टी थाउजेंड का कस्टम ड्यूटी। ठीक है, आपको याद होगा जिस दिन आप बिल ऑफ एंट्री प्रेजेंट कर रहे हो उस दिन ड्यूटी देना है। अगर आपने बिलेटेड किया तो आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। आपने क्या किया, बिलेटेड पेमेंट किया और इंटरेस्ट भी आपको देना पड़ा। ठीक है सर, तीस हजार रुपए पे मैंने इंटरेस्ट भी दे दिया फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। अब समझिए सर, आपने बाद में देखा कि करेक्ट असेसमेंट अगर मैं करता तो एक लाख रुपए पे सिर्फ बीस परसेंट ड्यूटी लगना था, ओ नो मैंने तीस परसेंट दे दिया है, तो जो आपने दस परसेंट एक्स्ट्रा दिया है वो तो रिटर्न मांगोगे ही, प्लस क्योंकि अब कस्टम ड्यूटी कम हो रहा है तो इंटरेस्ट भी आपको कम पे करना है। तो थर्टी थाउजेंड पे फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज का इंटरेस्ट था, ट्वेंटी थाउजेंड पे सिर्फ दो तीन हजार रुपए का इंटरेस्ट है। जो तीन हजार रुपए का इंटरेस्ट है Four thousand five hundred minus three thousand, thousand five hundred जो इंटरेस्ट एक्स्ट्रा दिया है वो भी आप रिफंड क्लेम कर सकते हो। इसका आप मांग लोगे रिफंड। अब हम समझेंगे कि इसका रिफंड कौन मांग सकता है और क्या प्रोसीजर है। चलिए शुरू करते हैं। सर आपने जो गुड्स इंपोर्ट किया था इसको आप क्या करोगे, क्लियर करोगे पोस्ट सेल्फ असेसमेंट। बेसिकली समझ लीजिए ये है रमेश, मैंने क्या किया, मैंने एक बिल ऑफ एंट्री फाइल किया, सेल्फ असेसमेंट किया, तीस परसेंट ड्यूटी दे दिया। सर देना तो बीस परसेंट था, तो जो एक्स्ट्रा दिया है importer who has paid the duty, importer of the duty paid by him, उसके लिए क्या करेगा, एक एप्लीकेशन फाइल करेगा for refund to the AC और डीसी। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। समझ लीजिए इंपोर्टर ने क्या किया था, गुड्स भेज दिए सुरेश को, रमेश ने गुड्स भेज दिए सुरेश को। सर रिफंड क्लेम करने कौन जाएगा, रमेश जाएगा या सुरेश जाएगा? अब इन दिस सिनेरियो सुरेश जाएगा रिफंड क्लेम करने। Customer of the duty borne by him, अगर बर्डन मैंने पास ऑन कर दिया था तो अब कस्टमर जाएगा ड्यूटी का रिफंड क्लेम करने के लिए। सर ये जो ड्यूटी का रिफंड क्लेम करना है ये कैसे क्लेम करना है, जल्दी जल्दी मेरे को एक हेडसअप देके बताइए। क्या आपको समझ में आया ड्यूटी ड्रॉबैक और रिफंड में डिफरेंस? ड्यूटी ड्रॉबैक था कुछ इंपोर्ट किया, सही इंपोर्ट किया था, री एक्सपोर्ट कर दिया तो ड्यूटी ड्रॉबैक मिला। इंपोर्ट किया, एक्स्ट्रा ड्यूटी दे दिया तो रिफंड लेते हो जो एक्स्ट्रा ड्यूटी पे किया है, जो गलत ड्यूटी पे किया है उसका। यस सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए शुरू करते हैं। सर एप्लीकेशन फॉर रिफंड कैसे जाएगा? सर एप्लीकेशन हमेशा याद रखिएगा, एप्लीकेशन फाइल करना होगा विद इन वन ईयर। जैसे gst में था कि विद इन टू इयर्स आपको रिफंड एप्लीकेशन डालना है, customs में रिफंड एप्लीकेशन रेलेवेंट डेट से एक साल के अंदर आपको डालना है। सेम थिंग है, जब आप एप्लीकेशन दोगे, एप्लीकेशन के साथ डॉक्यूमेंट्री एविडेंस लगाना और फिर आपको रिफंड दे दिया जाएगा। तो सर ये रेलेवेंट डेट क्या होता है, क्योंकि आपको रेलेवेंट डेट से एक साल में जाके रिफंड एप्लीकेशन लगाना है। तो यहां बोला है time limit for submission of refund application one year है। One year from what date? Sir अगर मैं इंपोर्टर हूं और मैं रिफंड क्लेम कर रहा हूं, जिस दिन मैंने ड्यूटी जो एक्स्ट्रा दे दिया, मतलब जिस दिन मैंने ड्यूटी का पेमेंट किया है और रियलाइज कर लिया कि सर ओ नो, जिस दिन ड्यूटी का पेमेंट किया था वो तो एक्स्ट्रा पे कर दिया था, रियलाइज किया हुआ दिन नहीं, जिस दिन पे किया था उसके एक साल में जाना है। तो आज अगर मैंने ड्यूटी का पेमेंट किया है, एक्स्ट्रा पे कर दिया था, एक साल में मेरे को रिफंड मांगने जाना है। Sir claim by any other person, समझ लीजिए मैंने कस्टमर को गुड्स भेज दिया था, कस्टमर जा रहा है तो ये बोल रहा है date of purchase of goods, जिस दिन उसने गुड्स परचेज किया, इनडायरेक्ट टैक्स है, अल्टीमेटली उसने बर्डन बियर किया होगा, वो जाके रिफंड क्लेम मांगेगा। Sir exemption by special order, for an example मैंने ड्यूटी दे दिया गवर्नमेंट को, बाद में गवर्नमेंट ने मेरे को एक स्पेशल ऑर्डर इश्यू करके बोला रमेश आपको टैक्स देने की जरूरत नहीं है, आपको कस्टम ड्यूटी नहीं देना चाहिए, तो मैंने दे दिया है, दे दिया है तो अब रिफंड मिल जाएगा। Date of such exemption order, उसके एक साल में मेरे को रिफंड एप्लीकेशन लगाना है। Refund as a consequence of judgment, decree, order, direction of appellate authority.
अपीलेट ट्रिब्यूनल, कोर्ट, कोर्ट का जजमेंट आ गया। उसके बाद अगर आपको रिफंड क्लेम करना है, जिस दिन जजमेंट आया, आप अपील में चले गए थे, अपील में आपके फेवर में जजमेंट आ गया, जिस दिन आ गया उसके एक साल में जाना है, डेट ऑफ जजमेंट और order. Provisional payment of duty अगर आपने किया है, date of adjustment of duty, for an example आपने प्रोविजनल पेमेंट किया था, final assessment order, provisional provisional assessment मांगा, प्रोविजनल ऑर्डर आया, आपने पेमेंट किया। अब फाइनल असेसमेंट ऑर्डर आने के बाद क्या होता है, फॉर एन एग्जांपल प्रोविजनली आपने 10 लाख पेमेंट किया था, फाइनल असेसमेंट में पता चला सिर्फ 8 लाख ही पे करना था, 8 लाख को 10 लाख के अगेंस्ट एडजस्ट कर दिया जाएगा। जिस दिन एडजस्ट करेंगे उससे एक साल में आपको रिफंड एप्लीकेशन डालना है। In case of reassessment, date of such reassessment से आपको जाना पड़ेगा एक साल में। ठीक है सर, अब सुनिए सर, ये ये था रेलेवेंट डेट। रेलेवेंट डेट से एक साल में मेरे को एप्लीकेशन देना है। आपको अगर याद होगा मैंने आपको पहले ही बताया है रिफंड कैसे होता है। रिफंड का एक तो एप्लीकेशन जाता है, एप्लीकेशन के साथ आपको लगाना पड़ता है sir documentary evidence. Yes sir, documentary evidence लगाना पड़ता है कि रिफंड बनता है। यस सर, देखिए यहाँ पे विद डॉक्यूमेंट्री और other evidence to establish the duty interest collected from or paid by him and incidence is not passed on to other person. आपको डॉक्यूमेंट्री एविडेंस लगाना पड़ेगा कि सर मैंने ही दिया है और मैंने बर्डन किसी को और पास ऑन नहीं किया है, तो उस सिनेरियो में आपको मतलब बेसिकली आपको डॉक्यूमेंट्री एविडेंस लगाना पड़ेगा रिफंड एप्लीकेशन के साथ। उसके बाद अब क्या होगा, प्रोसेसिंग होगा रिफंड का। प्रोसेसिंग हुआ और याद रखिएगा इधर 60 दिनों का टाइम नहीं है, gst में 60 डेज था, यहां बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं ये कि आपने अब एक बार एप्लीकेशन लगा दिया, एप्लीकेशन डाल दिया, तो 3 महीने में from the date of application आपके बैंक अकाउंट में पैसा आ जाएगा। अगर 3 महीने में उन्होंने आपके बैंक अकाउंट में रिफंड प्रोसेस करते हुए पैसे नहीं दिए तो सर इंटरेस्ट देंगे at the rate of 6% per annum. अगर समझ लीजिए यहां रिफंड दिया तो सर सेक्शन नंबर 27 ए बोलता है इंटरेस्ट भी आपको दिया जाएगा। ठीक है sir, from the day immediately after the expiry of 3 months from the date of receipt of application for refund, मतलब एक बार 3 महीने खत्म हो गए, इसके बाद आपको इंटरेस्ट देना चालू करेंगे जब तक पैसे आपके बैंक अकाउंट में नहीं दिए गए। ठीक है सर, हमने समझा रेलेवेंट डेट, रेलेवेंट डेट से एक साल में आपको एप्लीकेशन डालना है। एक बार एप्लीकेशन डाल दिया सर, फिर उसके 3 महीने में आपके पैसे बैंक अकाउंट में आ जाएंगे। लेकिन अगर नहीं आए तो याद रखिएगा इंटरेस्ट मिलेगा at the rate of 6% per annum after the expiry of 3 months. ठीक है सर, gst में ये दिन 60 डेज था, यहां 3 महीने हैं। gst में एप्लीकेशन के लिए टाइम लिमिट 2 साल था, यहां 1 साल है फ्रॉम रेलेवेंट डेट। ठीक है सर, ध्यान रखेंगे।
सर समझ लीजिए यहीं पे प्रोसेसिंग हो गया, तो प्रोसेसिंग हो गया, अगर एसी और DC is satisfied that refund is due, तो हमेशा याद रखिएगा क्योंकि कस्टम है एक इनडायरेक्ट टैक्स, हमेशा पैसा वो लोग डाल देते हैं कंज्यूमर वेलफेयर फंड में, लेकिन आपको प्रूव करना पड़ता है कि सर अनजस्ट एनरिचमेंट नहीं है, कंज्यूमर वेलफेयर फंड में मत डालिए, तब वो आपको रिफंड आपके बैंक अकाउंट में ही देंगे। ठीक है सर। अब कुछ केसेस हैं जिसमें doctrine of unjust enrichment applicable नहीं होता है, मतलब पैसे आपके बैंक अकाउंट में डाल दिए जाते हैं। उनका शॉर्टकट मैंने N I I B B E D लिखा है, चलिए पढ़ लेते हैं। मतलब इन केसेस में अनजस्ट एनरिचमेंट एप्लीकेबल नहीं होगा, पैसे आपके बैंक अकाउंट में ही दिए जाएंगे, कंज्यूमर वेलफेयर फंड में नहीं डालेंगे। सर ये क्या केसेस है? Duty and interest paid by notified class of applicant notified by central government in the official gazette. अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने किसी को नोटिफाई किया है तो उन केसेस में पैसे उनके बैंक अकाउंट में डाले जाएंगे, उसको सर कंज्यूमर वेलफेयर फंड में नहीं डालेंगे। Duty and interest paid by importer made by an paid on imports made by an individual for personal use. मैंने क्या किया, इंडिया के बाहर से एक कार मंगा ली और ये मैंने अपने इंडिविजुअल यूज के लिए मंगाई है। सर मैं पर्सनल यूज के लिए मंगाया हूं, थोड़ी ना मैंने किसी पर बर्डन पास ऑन कर दिया था, तो इसमें अनजस्ट एनरिचमेंट एप्लीकेबल नहीं होगा। जो ड्यूटी एक्स्ट्रा दिया है मेरे को रिफंड मिल जाएगा। Duty and interest paid by importer और exporter if he has not passed on the incident to any other person. मैंने, मैं इंपोर्टर हूं, मैंने गुड्स इंपोर्ट किया, मैंने एक्स्ट्रा ड्यूटी दिया, मैंने बर्डन किसी पे पास ऑन नहीं किया, तो मेरे को रिफंड मिलेगा, मेरे बैंक अकाउंट में मिलेगा। Doctrine of unjust enrichment applicable नहीं होगा, कंज्यूमर वेलफेयर फंड में पैसे नहीं डालेंगे, मेरे को ही दे देंगे। Duty and interest borne by buyer and he has not passed on the incidence to any other person. मैंने क्या किया, मैंने गुड्स भेज दिए इस बंदे को, इसने किसी और पे बर्डन पास ऑन नहीं किया, तो रिफंड इसको दिया जाएगा, अनजस्ट एनरिचमेंट एप्लीकेबल नहीं होगा, पेमेंट इसको ही कर दिया जाएगा, मतलब रिफंड इसको दे दिया जाएगा। Sir duty and duty paid in excess by the importer before an order permitting clearance of goods for home consumption is made where such excess payment is evident from the bill of entry. आपके बिल ऑफ एंट्री में दिख रहा है कि आपने रॉन्ग क्लासिफिकेशन करते हुए ज्यादा ड्यूटी दे दिया है, तो भी रिफंड आपको दिया जाएगा। और duty actually payable is reflected in the reassessed bill of entry. Reassessed bill of entry या बिल ऑफ एंट्री में दिख रहा है कि सर आपने एक्सेस दे दिया है, तो रिफंड आपको ही दिया जाएगा। उसके बाद एक्सपोर्ट ड्यूटी का हमेशा याद रखिएगा, अनजस्ट एनरिचमेंट का क्लॉज एप्लीकेबल नहीं होता है, रिफंड आपको ही दिया जाता है। डीबीके जो अंदर सेक्शन नंबर 74 और 75 होता है, उसका भी पैसा आप ही को दिया जाता है, उसके लिए कोई भी अनजस्ट एनरिचमेंट एप्लीकेबल नहीं होता है। एग्जाम में पूछ लेते हैं कि अनजस्ट एनरिचमेंट किन केसेस में एप्लीकेबल नहीं होगा, मतलब पैसे आपके ही बैंक अकाउंट में दिए जाएंगे। N for notified class of people, I for imports made by individual. I for import, जो इंपोर्टर और एक्सपोर्टर बर्डन बियर करता है। B for sir borne by buyer, अगर बायर हूं मैं और मैंने बर्डन बियर किया है तो मेरे को ही रिफंड दिया जाएगा। उसके बाद सर बी आया, बिल ऑफ एंट्री में अगर रिफ्लेक्ट हो रहा है कि आपने एक्स्ट्रा पेमेंट किया है तो आपको रिफंड दिया जाएगा। E for export duty and D for duty drawback का रिफंड हमेशा आपको ही दिया जाता है, उसमें अनजस्ट एनरिचमेंट एप्लीकेबल नहीं होता है। उसके बाद आ जाइए लेफ्ट साइड में। लेफ्ट साइड में क्या बोल रहे हैं, refund of import duty in certain cases. Refund of import duty, कभी कभी क्या होता है आपका जो इंपोर्ट ड्यूटी होता है, आपने इंपोर्ट किया, आपने इंपोर्ट ड्यूटी दे दिया, अब वो इंपोर्ट ड्यूटी का भी रिफंड दे देते हैं कभी कभी। कब? Import duty paid on clearance of goods for home consumption shall be refunded. मतलब मेरे गुड्स इंडिया आए, मैंने उनको ड्यूटी देते हुए क्लियर करा लिया, अब ये बोल रहे हैं हम रिफंड दे देंगे। कब? गुड्स आर डिफेक्टिव, मैंने क्या किया, गुड्स मंगाए और जो गुड्स मंगाए थे वो डिफेक्टिव निकल गए। Sir not in conformity with specification agreed between importer और एक्सपोर्टर, इस केस में रिफंड दे देंगे। Proviso, goods have not been worked out और रिपेयर्ड और used except when such go, such use was indispensable to discover defect or non-conformity. मैंने ये रिमोट इंडिया के बाहर से मंगाए, इसको ड्यूटी देते हुए क्लियर कर लिया, क्लियर करने के बाद जब लेके आया और टीवी में एक्चुअली यूज कर रहा था तब देखा कि सर ये तो रिमोट चल ही नहीं रहा है। तो ये जो यूज किया मैंने, ये यूज इनडिस्पेंसेबल था, मेरे को यूज करना पड़ा to find out that default कुछ प्रॉब्लम है। तो सर इसको यूज नहीं बोलते हैं। लेकिन समझ लीजिए मैंने क्लियर करा है, रिमोट को यूज किया छह महीने, उसके बाद बोल रहा हूं सर ये कंफर्मिटी में नहीं है, मेरे को रिफंड चाहिए, तब रिफंड नहीं मिलेगा, याद रखिएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। लेकिन अगर आपने गुड्स इंपोर्ट किए, क्लियर करा लिया, उसके बाद पेमेंट भी कर दिया है, फिर देख रहे हो कि sir goods are not in conformity, तो उन सिनारियो में आपको रिफंड दे दिया जाएगा। Goods are to be identified to the satisfaction of the AC और DC as the imported goods. AC DC अपने आप को सेटिस्फाई करेगा कि जो आपने इंपोर्ट किया, जो गुड्स का आप रिफंड मांग रहे हो ड्यूटी का, वही इंपोर्टेड गुड्स ही है। ठीक है सर। उसके बाद the importer does not claim a duty drawback. याद रखिएगा आपने इंपोर्ट किया गुड्स और आपने क्या किया, उस गुड्स को वापस एक्सपोर्ट कर दिया और 98% ड्यूटी ड्रॉबैक भी ले लिया, और आप बोल रहे हो कि सर मेरे को रिफंड भी चाहिए। बेटा याद रखिएगा अगर ड्यूटी ड्रॉबैक ले लिया तो रिफंड नहीं मिलेगा। लेकिन सर ड्यूटी ड्रॉबैक ले सकते हैं, हाँ बाबा ले लीजिए, 100% ड्यूटी दिया है, ड्यूटी ड्रॉबैक मांगोगे तो 98% मिलेगा, रिफंड मांगोगे तो पूरा मिलेगा, 100% आप रिफंड ही मांगोगे। ठीक है सर। और ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि सर अगर आपके गुड्स डिफेक्टिव है, not in conformity with the specification है, तो सर कैसे आपको रिफंड दिया जाएगा। ये बोल रहे हैं इंपोर्टर एक्सपोर्ट्स द गुड्स, आप इंपोर्ट किए goods, goods in not in conformity, उस पर ड्यूटी दे चुके हो, आप एक काम कीजिए गुड्स को वापस भेज दीजिए, जो एक्सपोर्टर था उसको वापस दे दीजिए। जब आप उसको वापस दे दोगे डिपार्टमेंट आपको ड्यूटी वापस दे देगी। रेलिंक्विश हिज टाइटल और relinquish his title to goods and abandon them to custom. आपने बोला सर मैं इनको एक्सपोर्टर तो वापस नहीं ले रहा है सर, मैं कस्टम डिपार्टमेंट के पास इन गुड्स को छोड़ देता हूं। आप customs के पास गुड्स को छोड़ दीजिए, कस्टम डिपार्टमेंट ड्यूटी छोड़ देगा, मतलब ड्यूटी तो आपने दे दिया है ऑलरेडी, दे दिया है तो रिफंड दे देगा। Next, goods are destroyed and rendered commercially valueless in the presence of the proper officer. आपने बोला सर मैं लगा देता हूं इन गुड्स पे आग, आपने क्या किया, गुड्स को वैल्यूलेस बना दिया। समझ लीजिए आ, कुछ मंगाया था उसको आपने क्या किया, तोड़ फोड़ के वैल्यूलेस बना दिया, आग लगा दिया उन गुड्स को। तो ये बोल रहे हैं हाँ ठीक है सर, आपने गुड्स को डिस्ट्रॉय कर दिया, हम आपका दिया हुआ ड्यूटी आपको वापस दे देंगे। पहला बात, जब गुड्स इंपोर्ट किया आपने, इंपोर्ट करने के बाद ड्यूटी दे दिया है, गुड्स को एक्सपोर्ट कर दीजिए, आपको ड्यूटी रिटर्न मिल जाएगा। सर वो नहीं ले रहा है तो कस्टम के पास छोड़ दीजिए, तो आपको ड्यूटी रिफंड मिल जाएगा। कस्टम बोल रहा है हमें भी नहीं चाहिए, आपने डिस्ट्रॉय कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया तो कस्टम आपको ड्यूटी रिटर्न दे देगा। उसको बोलते हैं duty refund on of import duty, मतलब बेसिकली जो इंपोर्ट ड्यूटी दिया है उसका रिफंड मिल जाएगा। कितने दिनों में करना है? Goods importer exports the goods और relinquishes the title और goods are destroyed और rendered valueless within 30 days from the date of clearance order. जब आपने इंपोर्ट किया, क्लियरेंस ऑर्डर आ गया, उसके 30 दिनों में आपको ये सब करना है। Proviso, 30 days can be extended by principal commissioner और commissioner up to of customs up to 30 up to 3 months, मतलब ये 30 दिन का टाइम लिमिट को 3 मंथ्स तक एक्सटेंड किया जा सकता है। Section not applicable to goods regarding which offence has been committed. अगर आपने समझ लीजिए AK47 मंगा लिया, एक्चुअल AK47 मंगा लिया, अब कस्टम डिपार्टमेंट ने आपको पकड़ लिया है, आप बोल रहे हो सर मैं गुड्स को छोड़ रहा हूं, आप मेरा ड्यूटी वापस दीजिए। वो बोलेंगे सर अब तो इसके लिए कोई रेलिंक्विशमेंट वगैरह नहीं है, आपको तो हम जेल भेजेंगे। ठीक है sir. Application before the expiry of 6 months from the relevant date. आपको हमेशा याद रखना, आपको एप्लीकेशन लगाना है कितने दिनों में, 6 महीनों में। सर ये रेलेवेंट डेट क्या होता है? रेलेवेंट डेट से 6 महीने में एप्लीकेशन लगाना है for refund of import duty. Relevant date क्या होता है? ये बोल रहे हैं in case of goods exported out date of let export order, मतलब आपने इंपोर्ट किया, अब आप बोल रहे हो सर मैं इन गुड्स को वापस एक्सपोर्ट कर देता हूं। अरे बेटा एक्सपोर्ट करने के लिए जो आप लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर लोगे, लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर जब मिल गया उसके 6 महीनों में आपको रिफंड ऑफ इंपोर्ट ड्यूटी के लिए अप्लाई कर देना है। ठीक है सर। टाइटल इज रेलिंक्विश्ड, आपने एक टाइटल छोड़ दिया, जिस दिन टाइटल छोड़ दिया भाग बेटा भाग, इंपोर्ट ड्यूटी रिफंड के लिए अप्लाई कर दे। डेट ऑफ सच रेलिंक्विशमेंट, जब रेलिंक्विश कर दिया उससे 6 महीनों में। गुड्स आर डिस्ट्रॉयड और rendered commercially valueless, date of such destruction और rendering of goods commercially valueless, मतलब आपने गुड्स को आग लगा दिया, जिस दिन आग लगा दिया गुड्स को उस दिन भागिए और कस्टम डिपार्टमेंट को बोलिए एप्लीकेशन दीजिए, 6 महीने में एप्लीकेशन दीजिए, आपको रिफंड दे दिया जाएगा।
No refund with respect to perishable goods and goods which have left shelf life. मतलब समझ लीजिए आपने आम मंगाए, आम के गुठलियाँ बच गए हैं और आप बोल रहे हो सर मेरे को ड्यूटी ड्रॉबैक, ड्यूटी ड्रॉबैक नहीं, रिफंड दे दीजिए ड्यूटी का। वो बोल रहे हैं कोई रिफंड नहीं दिया जाएगा। आ जाइए राइट साइड में, ये था इंपोर्ट ड्यूटी के रिफंड के बारे में, ये सब था, ये बेसिकली था एक्सेस जो ड्यूटी दिया हुआ है उसके रिफंड के बारे में, ये इंपोर्ट ड्यूटी के रिफंड के बारे में सर, ये है एक्सपोर्ट ड्यूटी के रिफंड के बारे में, refund of export duty in certain cases. समझ लीजिए मैंने एक्सपोर्ट किया, ड्यूटी दिया, अब मैंने री इंपोर्ट कर लिया, मतलब एक्सपोर्ट किया था, रिटर्न आ गए गुड्स, गुड्स रिटर्न आ गए, डिपार्टमेंट आपको रिटर्न दे देगा ड्यूटी। मैंने जब एक्सपोर्ट किया, मैंने एक्सपोर्ट ड्यूटी दिया, गुड्स वापस आ गए तो ड्यूटी भी वापस आ जाएगा, उतना ही बात है। देखिए section number 26 provides for refund of duty paid at the time of exportation. आपने एक्सपोर्ट किया, ड्यूटी दिया, गुड्स वापस आ गए, ड्यूटी वापस मिल जाएगी, subject to fulfilment of the following condition. Goods are return to such person otherwise than by way of resale. मैंने एक्सपोर्ट किया, उसने मेरे को गुड्स रिटर्न कर दिया, डिपार्टमेंट आपको ड्यूटी जो है वो रिटर्न कर देगा, उसको बोलते हैं रिफंड ऑफ एक्सपोर्ट ड्यूटी। ठीक है सर। सर मैंने एक्सपोर्ट किया एक्स को, एक्स ने क्या किया, वाई को सेल किया और वाई ने मेरे को रीसेल कर दिया। रीसेल अगर हुआ है, समझ लीजिए मैंने एक्स को सेल किया और एक्स ने वापस सेल कर दिया मेरे को, रीसेल नहीं होना चाहिए, रिटर्न होना चाहिए। अगर रीसेल है तो उस केस में एक्सपोर्ट ड्यूटी आपको रिफंड नहीं दिया जाएगा। Goods are imported within 1 year from exportation. मैंने एक्सपोर्ट किया, एक साल में गुड्स वापस आ गए, उसके बाद application within 6 months from the date proper officer makes a clearance order. आपके गुड्स वापस आ गए, आपने गुड्स को छुड़वा लिया कस्टम से, एक बार गुड्स को कस्टम से छुड़वा लिया, उसके 6 महीने में आपको एप्लीकेशन देना है for the refund of export duty. Simple है बाबा, आपने एक्सपोर्ट किया, एक्सपोर्ट ड्यूटी दिया, वापस आ गए गुड्स, ड्यूटी भी वापस मिल जाएगा, उतना ही बात है। एप्लीकेशन देना है, गुड्स वापस आ गए, गुड्स क्लियर करा लिए, क्लियर कराने के 6 महीने में आपको एप्लीकेशन देना है और जो आपने एक्सपोर्ट ड्यूटी दिया था डिपार्टमेंट आपको रिटर्न कर देगा। सेक्शन नंबर 28 डी बोलता है presumption that incidence of duty has been passed on to the buyer. क्योंकि customs एक इनडायरेक्ट टैक्स है, हमेशा माना जाएगा कि आपने ड्यूटी का बर्डन कस्टमर को पास ऑन कर दिया है। Every person who has paid the duty on any goods under this act shall, unless the contrary is proved by him, be deemed to have passed on the burden to the buyer. मतलब हमेशा माना जाएगा कि रमेश आपने बर्डन पास ऑन कर दिया है, आपको प्रूव करना पड़ेगा कि अनजस्ट एनरिचमेंट नहीं है, मतलब आपने बर्डन प्रूव पास ऑन नहीं किया है, ये आपको प्रूव करना पड़ेगा, अनलेस अदरवाइज आप हमेशा माना जाएगा कि आपने बर्डन पास ऑन कर दिया है और रिफंड कंज्यूमर वेलफेयर फंड में डाला जाएगा। ठीक है सर, समझ में आ गया। उसके बाद एक केस लॉ है पीरामल रे वर्सेस customs. क्या बोल रहा है ये, वन सेकेंड।
हाँ, Piramal Ray versus customs, period of 1 year for claiming of refund under section number 27 not applicable in case of refund of amount paid on account of wrong classification of imported goods. क्या हुआ था पिरामल रे के केस में? उन्होंने क्या किया, एक मशीन मंगाया, मशीन समझ लीजिए 10 करोड़ रुपए का मशीन था या 100 करोड़ का मशीन था, उस पे उन्होंने क्या किया, 20% लगाते हुए 20% का 20 करोड़ का कस्टम ड्यूटी पे कर दिया। ओ नो सर, क्लासिफिकेशन किया और 20, उन लोगों ने 20% ड्यूटी मतलब 20 करोड़ का ड्यूटी पे कर दिया। लेटर उन लोगों ने रियलाइज किया, ओ नो, हमारे गुड्स पे तो कोई ड्यूटी था ही नहीं, हमारे गुड्स तो एग्जेम्प्टेड गुड्स है, मतलब ये 20 करोड़ रुपया इन्होंने बिना फालतू का दे दिया, मतलब बिना मतलब का दे दिया customs को। क्या इनको देना चाहिए था? सर नहीं देना चाहिए था। अब एक साल पास हो गया, एक साल खत्म हो चुका है, रिफंड के लिए एक साल ही होता है, एक साल खत्म हो गया। पिरामल रे गया सुप्रीम कोर्ट के पास और बोला सर मैंने जो ये 20 करोड़ रुपए दिए ना सर, ये तो ड्यूटी नहीं था, ये तो मैंने ऐसा हो गया कि 20 करोड़ रुपए डिपार्टमेंट को दे दिए एज ड्यूटी, लेकिन वो ड्यूटी था ही नहीं क्योंकि मेरे गुड्स पे ड्यूटी ही नहीं था। तो सर मेरे को रिफंड चाहिए, प्लीज आप मेरे को रिटर्न दिला दीजिए, रिफंड मत दिलाइए, रिटर्न दिला दीजिए, मैंने 20 करोड़ रुपए customs को दे दिए हैं। कोर्ट भी यही बोला, कोर्ट ने बोला जब आपने पैसे जो दिए, पिरामल रे को बोला कि सर आप नहीं, customs, customs को बोला कोर्ट ने कि customs को बोला कि सर आपने जो पैसे कलेक्ट किए हैं 20 करोड़ रुपए जो आपको क्लाइंट ने दिए, मतलब ये जो पिरामल रे है इन्होंने 20 करोड़ जो आपको दिए हैं, ये एक्चुअली इनको देना ही नहीं था, मतलब इन्होंने गलती से आपको दे दिया आपके बैंक अकाउंट में 20 करोड़ रुपए। समझ लीजिए मैंने आपको 10 रुपए आपके बैंक अकाउंट में दे दिए गलती से, तो आप, आपका फर्ज बनता है मेरे को रिटर्न करना। कोर्ट ने वही बोला customs को और कस्टम डिपार्टमेंट को बोला कि आपको जो इन्होंने पैसे दिए एज कस्टम ड्यूटी, वो एक्चुअली कस्टम ड्यूटी था ही नहीं। एक साल तो तब एप्लीकेबल होता जब इन्होंने आपको कस्टम ड्यूटी गलती से दिया और वो कस्टम ड्यूटी का रिफंड मांग रहे हैं। सर यहाँ पे तो कोई कस्टम ड्यूटी एप्लीकेबल ही नहीं था, मतलब इन्होंने जो पैसे आपको दिए वो एक्चुअली ऐसा हो गया है कि आपको गलती से पैसे दे दिए हैं, अब आपको इनको रिटर्न करने चाहिए, इसीलिए इसमें एक साल का टाइम लिमिट एप्लीकेबल नहीं होगा। और पिरामल रे के केस में कोर्ट ने बोला customs डिपार्टमेंट आपको जो भी आपको ड्यूटी मिला है एक्चुअली वो ड्यूटी था ही नहीं, ऐसा है कि इस बंदे ने आपको पैसे दिए हैं, आप पैसे रिटर्न कर दीजिए। वही बोला गया था कि period of 1 year for claiming of refund under section number 27 is not applicable in case of refund of amount on account of wrong classification of imported goods. मेरे गुड्स तो एग्जेम्प्टेड थे, मैंने गलती से ड्यूटी दे दिया है, उसमें एक साल का टाइम लिमिट एप्लीकेबल नहीं होगा।
Priya blue industries, Priya blue industries का केस लॉ था, refund claim can not be substitute for appeal. क्या हुआ, प्रिया ब्लूज क्या किए, वो अपील में नहीं गए, अपील में जाने का टाइम लिमिट था 60 दिनों का, अपील का टाइम लिमिट खत्म हो गया। अब उन्होंने क्या किया था, रीअसेसमेंट पे कुछ ज्यादा ड्यूटी दिया था, रीअसेसमेंट हुआ था और उन्होंने ड्यूटी दिया था। सुनिए, असेसमेंट आपने किया, आप गए ऑफिसर के पास, ऑफिसर ने बोला आपने कम टैक्स दिया, ऑफिसर ने रीअसेसमेंट करते हुए आपसे और टैक्स कलेक्ट किया। अब रीअसेसमेंट करने के बाद अगर ऑफिसर ने आपको एक रीअसेसमेंट ऑर्डर दिया है तो रीअसेसमेंट ऑर्डर के अगेंस्ट अगर आपको जाना है तो सर आपको जाना है अपील में। अगर अपील में जीत गए तो आपको रिफंड मिलता है। आप रीअसेसमेंट हुआ, रीअसेसमेंट होने के बाद अपील वगैरह में नहीं गए और आप बोल रहे हो अपील का टाइम लिमिट चला गया, मैं डायरेक्टली रिफंड क्लेम फाइल करूंगा। ये बोल रहे हैं person aggrieved with an assessment order can not seek refund without filing an appeal against such order. Appeal file कीजिए, उसके बाद आइएगा आप रिफंड मांगने के लिए। अगर आप अपील में जीत गए, just because time limit appeal का खत्म हो गया, आप बोल रहे हो मैं रिफंड क्लेम कर लूंगा, नहीं मिलेगा। चलिए बाबा, यहां हमारा discussion with chapter of refunds खत्म होता है। आई होप आप लोगों को रिफंड्स और ड्यूटी ड्रॉबैक का अब क्लैरिटी आ गया होगा डिफरेंस का between duty drawback and refunds. Yes sir, point clear है। सी ग्रेडेड टॉपिक है, मैक्सिमम 3 मार्क एक्सपेक्टेड है। यहां मैं अपना discussion with the chapter of refunds close करता हूं।